2024 का लोकसभा चुनाव अभी थोड़ा समय है उसमें, उससे पहले ही bjp ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है और मेरठ में जो बूथ लेवल के वर्कर्स हैं उनकी कार्यशाला चल रही है, उनको ट्रेनिंग दी जा रही है कि किस तरीके से नए वोटरों को आप वोट बनवाने हैं उनके, इसके अलावा किस तरीके से इस चुनाव में उनकी जो भागीदारी है वो सुनिश्चित की जाएगी। मेरे साथ bjp के सांसद राजेंद्र अग्रवाल जी हैं। सर, आज देख रहे हैं कि कार्यशाला भी चल रही है, यानी ये माना जाए कि इलेक्शन मोड में पार्टी आ गई।
नहीं, पार्टी तो इलेक्शन मोड में एक साल पहले से है और हमारी पार्टी बारह महीने काम करने वाली पार्टी है। इलेक्शन और नो इलेक्शन हम हमेशा कार्य करते हैं। बूथ स्तर पर साल भर में छह कार्यक्रमों का हम लोग आयोजन करते हैं। हो सकता है प्रत्येक बूथ पर न भी होते होंगे, वो अधिकांश पर होते हैं, तो उसमें हमारा मोबिलाइजेशन तो चलता रहता है ये। तो इसलिए हमारी जो मशीनरी है, कार्यकर्ता इसका समर्पित हिस्सा है, तो वो हमेशा गियर अप रहती है। लेकिन स्वाभाविक रूप से जब चुनाव आते हैं तो चुनाव को केंद्र में रख करके चर्चाएं शुरू होती हैं। अब भी वोट बनना चाहिए। अब जैसे एक व्यावहारिक समस्या है कि नए नए वोटर बनते हैं, उन तक पहुँचें, वो मतदाता बन जाएं, कुछ के स्थान परिवर्तन हो जाते हैं, शहर का विस्तार होता है, तो इन सब बातों को लेकर के कार्यकर्ता बूथ स्तर तक का जो कार्यकर्ता वो सक्रिय होकर के इस काम को कर ले, इसलिए हो रहा है। अन्यथा कोई ये नई बात नहीं है, रूटीन बात है ये, और बहुत समय से निरंतर चल रही है।
सर, ये तो बात रही ट्रेनिंग की कार्यकर्ताओं के, लेकिन दूसरी तरफ देखें तो जो बड़े नेता हैं उन्होंने भी इस मामले में तैयारी शुरू कर दी है, नए नए बयान आने लगे हैं। और अभी तीन दिन पहले एक बयान आया डॉक्टर संजीव बालियान का, कहा गया कि पश्चिमी UTTAR Pradesh एक अलग राज्य बनना चाहिए, मेरठ उसकी राजधानी हो।
नहीं देखिए, मैं इसको उनकी निजी राय मानता हूँ। मैं ये आ, छोटे राज्य की इसमें कोई संदेह नहीं है कि जनसंघ के समय से भारतीय भारतीय जनता पार्टी समर्थक रही है और नए राज्य बने भी हैं। अटल जी की सरकार के समय में बने, उत्तराखंड बना, झारखंड बना, छत्तीसगढ़ बना, फिर इसके बाद जो है यूपी के समय में तेलंगाना बना। तो नए राज्य गठित भी हुए हैं, परंतु मैं ये समझता हूँ कि ये जो उनकी राय है इसमें पार्टी की कोई सहमति ऐसा मुझे मेरी जानकारी नहीं है।
क्या ज़रूरत है सर इतने बड़े राज्य UTTAR Pradesh में एक अलग राज्य बने जिसमें नौ करोड़ की आबादी हो, जहां पर संसाधनों की कमी बताई जा रही है?
नहीं, इस पर खुल करके विचार हो जाए। अब कल मैं एक पढ़ रहा था, एक Samajwadi party के नेता ने कहा हम तो शुरू से पक्ष में हैं, तो मुझे जानकारी है कि Samajwadi party के जो स्वर्गीय नेता हैं वो कहते थे कि नहीं, UTTAR Pradesh का महत्व कम हो जाएगा, इसको तो एक ही रहना चाहिए। तो इस प्रकार के जो भी है इस पर विचार हो, इसमें कोई शक नहीं है कि UTTAR Pradesh के अंदर बड़ी विविधता है, UTTAR Pradesh बहुत बड़ा राज्य है और इसलिए उसके अंदर यदि विभाजन भी होता है तो ऐसे कोई मीटिंग में कह देने से वो बात नहीं होगी, उसको विधिवत विचार किया जाना चाहिए। और मैं तो ये भी कहूँगा कि संजीव बालियान जी को ये लगता था, वो हमारी केंद्र सरकार के मंत्री हैं, और वो एक जिम्मेदार व्यक्ति हैं, उनको ही पहले संगठन में विचार विमर्श कर लेना चाहिए था।
इमरान मसूद ने भी समर्थन किया है, जिसके बाद से संगीत सिंह सोम का बयान आया है कि अगर पश्चिमी UTTAR Pradesh अलग राज्य बना तो ये मिनी पाकिस्तान होगा।
मैं इस संबंध में कुछ कहना नहीं चाहता। मैं इस आधार पर या उस आधार पर कुछ निर्णय हो, बहुत सारे विषय होते हैं, उनको लेकर के करना चाहिए था। पर मैं उस बात को जरूर दोहरा रहा हूं कि सरकार से जुड़े हुए जिम्मेदार व्यक्ति को बिना संगठन की इजाजत के यदि ले लिए तो वो खोल करके कहें, ये बातें कहने से बचना चाहिए था।
क्या माना जाए कि जो उन दोनों के बीच का क्लेश है उसकी वजह से ये बयानबाजी हो रही है?
मैं मैं कुछ नहीं कहूँगा, दोनों बड़े परम मित्र हैं और एक ही कॉन्स्टिट्यूएंसी से वो आते हैं, लोकसभा उनकी एक ही है, संगीत सोम जी वहीं से विधायक रहे हैं। दोनों में मेरी जानकारी कि बड़ी पुरानी और गहरी मित्रता है। अब किसी इश्यू पर मतभेद हो सकता है तो उन्होंने कहा है।
नहीं सर, इससे अलग मैं थोड़ा सा ये जानना चाह रहा हूँ, उन्होंने एक लॉजिक दिया संगीत सोम, सोम साहब ने कि चूँकि यहाँ पर सत्तर फीसदी के करीब की जो आबादी शहरों में कस्बों में है वो एक बहुसंख्यक वर्ग की है और हिंदू या माइनॉरिटी में जा रहा है, क्या ये एंगल उनका जो है वो कहीं एक रोड़ा है पश्चिमी UTTAR Pradesh अलग राज्य बनने में?
नहीं, मैं ऐसा नहीं मानता हूँ केवल ये, ये, ये बात को रोड़ा है। अभी तो बात ही नहीं कहीं पर, ये अभी कोई बात हुई कहाँ है, तय कहाँ हो गया, अभी कुछ विचार विमर्श चल रहे हैं लोगों के। अब मैं पुरानी कोई कहावत दोहराना नहीं चाहता, सूत न कपास, बस इतना ही, इसके आगे का शब्द नहीं कहूँगा, नहीं तो वो एक बरादरी का नाम उसमें आ जाता है। तो तो अनावश्यक बात है, अभी कुछ बात है ही नहीं, इसलिए उसके ऊपर चर्चा करना कि क्यों है और क्यों नहीं है, कुछ हो तो तब तो बात करें।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो BJP के सांसद राजा अग्रवाल जो कह रहे हैं कि सूत ना कपास, यानी कहीं अभी तक इस पूरे मामले का सरकार या BJP के स्तर पर कोई जिक्र नहीं है, लेकिन संजीव बालियान ने एक नए मुद्दे को पश्चिमी UTTAR Pradesh में हवा दे दी है और उनका विरोध कर रहे हैं उन्हीं के ही पुराने साथी संगीत सिंह सोम। वो कहते हैं कि अगर वेस्ट यूपी अलग राज्य बना तो यह मिनी पाकिस्तान कहलाएगा। कैमरा सहयोगी सानू के साथ मैं नरेंद्र, Bharat Samachar, मेरठ।